नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आजकल एक बहुत ही ज़्यादा ज्वलंत प्रश्न है कि deled पढ़ें कि यूपी टेट। 90% स्टूडेंट कंफ्यूज हैं, जो 2017 बैच है, 2018 बैच हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो है, और जो बीएड कर रहे हैं उनके लिए भी हो सकता है ये, क्योंकि लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि वो deled करें, deled की पढ़ाई करें या यूपी टेट की तैयारी करें, क्योंकि यूपी टेट भी आ गया और सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार आप किसी भी सेमेस्टर में डी यूपी टेट कर लें, आपके लिए वैलिड होगा। तो सभी स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सोच रहे हैं यूपी टेट की तैयारी करूं, यूपी टेट की तैयारी करूं, पहली बार में ही क्रैक कर दूं। सबका सपना होता है कि क्योंकि यूपी टेट का रिजल्ट 17 से 20 25% जाता है, तो सब सोचते हैं कि मैं पहली बार में क्रैक कर लूँ, इतनी तैयारी कर लूँ। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है कि आप यूपी टेट क्रैक करें, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा मैं बताना चाहता हूं कि deled की तैयारी करें कि यूपी टेट की तैयारी करें, थोड़ा confusion मैं आपका दूर करूंगा और वीडियो के लास्ट में आप समझ जाएंगे कि मुझे deled की तैयारी करनी है यूपी टेट की तैयारी करनी है। तो चलिए कुछ पॉइंट वाइज आपको समझाता हूँ। 5 पॉइंट है मेरे पास, मैं 5 पॉइंट के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि deled ज़रूरी है कि यूपी टेट ज़रूरी है। ठीक है, पांचों पॉइंट को बहुत ही ध्यान से देखिएगा और बहुत ही छोटा सा वीडियो आप जल्दी से समझ जाएंगे और जल्दी से डिसाइड कर पाएंगे कि deled ज़रूरी है आपके लिए कि यूपी टेट जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बता दूं, जो लोग चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं उन लोगों से निवेदन है चैनल को subscribe करके घंटी का निशान जरूर दबाइए देखा, ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। ओके दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज की बात क्या है आज के वीडियो में। देखिए हमारा पहला जो पॉइंट है वो है सिलेबस। पहला पॉइंट है सिलेबस। देखिए यूपी टेट और deled दोनों का सिलेबस बिल्कुल सेम है, थोड़ा सा फ़र्क है वो आप बाद में भी कवर कर सकते हैं। जितना सिलेबस deled में है उतना यूपी टेट में भी नहीं है। deled का सिलेबस थोड़ा यूपी टेट के मुकाबले ज़्यादा है, क्योंकि deled में 4 सेमेस्टर हैं, 4 सेमेस्टर के माध्यम से काफ़ी कुछ बढ़ा दिया जाता है। तो अगर आप यूपी टेट को तैयार करना चाहते हैं तो आप deled अच्छे से पढ़ लीजिए। deled अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो यूपी टेट और सी टेट में आपको ज़्यादा प्रयास नहीं करना पड़ेगा कि मैं ये भी पढ़ लूँ, वो भी पढ़ लूँ, सब कुछ पढ़ लूँ। तो सिलेबस ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। आप deled का सिलेबस कंप्लीट पढ़ लीजिए, आपको यूपी टेट में हमेशा अच्छे से कभी भी आप एग्ज़ाम देंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा यूपी टेट में। ओके, तो अब बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। दूसरा पॉइंट है टाइम मैनेजमेंट। आप ये समझिए कि अगर आप दिन में 4 घंटे पढ़ते हैं, ठीक है, तो आप उसमें कम से कम 3 घंटे तो आप deled को दीजिए ही दीजिए।
थ्री आवर्स आप deled को देंगे और एक घंटा आप यूपी टेट को दीजिए। ये टाइम मैनेजमेंट है जो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, जो मैं पर्सनली लोगों को सलाह देता हूँ, वो मैं बता रहा हूँ, और ये सक्सेस का दरवाज़ा खोलेगी आपके लिए। तीन घंटे आप deled को दीजिए, एक घंटा आप केवल केवल यूपी टेट या सी टेट को दीजिए। निश्चित तौर पर आपका deled का कोर्स ज़्यादा कवर होगा और यूपी टेट का कोर्स मुकाबले आप, और जो एक घंटे में पढ़ें वो भी मैं आपको बता दूं क्या पढ़ना है आपको। जो आप यूपी टेट में एक घंटे पढ़ेंगे वो ज़्यादातर पर्यावरण अध्ययन को ही आप समय दीजिए, ताकि क्या है जो पर्यावरण अध्ययन के कुछ टॉपिक हैं जो deled में नहीं है, इसलिए पर्यावरण अध्ययन को आप ज़्यादा तवज्जो दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा जो तीसरा पॉइंट है वो है कैरियर वेटेज। दोस्तों जो 60 परसेंट deled स्टूडेंट है, क्षमा चाहता हूँ कड़वी बात है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, 60 परसेंट deled स्टूडेंट सिर्फ एक दूसरे की देखा देखी deled या बीएड कर लेते हैं। ठीक है, जो ये 60 परसेंट स्टूडेंट होते हैं वो टीचर बनने की इच्छा से deled नहीं करते हैं, वो सिर्फ ये चाहते हैं कि मैं deled कर लूँगा, यूपी टेट कर लूँगा, भर्ती परीक्षा पास कर लूँगा और सरकारी नौकरी पा जाऊँगा। वो सिर्फ सरकारी नौकरी पाने के लिए ही, टीचर बनने के लिए वो भीड़ बढ़ाते जाते हैं deled में। ठीक है, टीचर बनने में क्या है, अभी तक यहाँ पर ज़्यादा स्कोप नहीं था, बच्चे कम थे, नौकरियाँ ज़्यादा थीं, तो इसीलिए अब सबने क्या कर लिया है, deled करना है, deled करना है, तो सब लोग deled कर लेते हैं। और जब यूपी टेट का एग्ज़ाम आता है तो उसमें बहुत ही कम पास हो पाते हैं, बाकी सब किनारे हो जाते हैं। तो फिलहाल मैं आपको बस ये बताना चाहता हूँ कि आपका जो मेन मोटिव है वो है टीचर बनना, इसीलिए टीचर बनने के लिए जो ज़रूरी है उसको सबसे पहले कीजिए। जो आपका deled का सिलेबस है उसको पूरा कंप्लीट कीजिए, उसके बाद यूपी टेट पढ़िए। हमारा अगला पॉइंट है रिजल्ट। अगर आपने deled और यूपी टेट में जो सेलेक्ट करना है आपको, आपने क्या अच्छे से तैयारी की, deled अच्छे से तैयार किया या यूपी टेट, तो deled अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया, deled को आपने अगर ज़्यादा टाइम दिया, तो इससे आपके रिजल्ट में क्या-क्या फ़ायदे होने वाले वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, अगर आपने deled को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दिया तो आपका जो यूपी टेट का सिलेबस है वो अपने आप कवर हो जाएगा, आपको कुछ स्पेशल एफर्ट्स नहीं करने हैं। ओके, और दूसरा क्या पॉइंट है, मैंने देखा है कि जब रिजल्ट आता है, मान लीजिए 2 लाख बच्चे, तो 50,000 की तो बैक लग जाती है। ठीक है, 2 लाख बच्चों में 50,000 मतलब 25% बच्चे तो फेल हो रहे हैं deled में। तो दूसरा जो हमारा इससे जो प्रॉफिट होगा वो है आपकी deled में बैक नहीं लगेगी। अगर आपने deled अच्छे से पढ़ लिया तो deled में बैक नहीं लगेगी। और तीसरा पॉइंट है, जब deled में अच्छे नंबर आएंगे तो आपका अच्छा स्कोर बनेगा, जो आपको आगे शिक्षक भर्ती परीक्षा के बाद मेरिट के फाइनल सिलेक्शन में आपकी मदद करेगा। ठीक है, आपका deled जितना ऊंचा होगा, deled जो परसेंटेज होगा वो जितना ऊंचा होगा उतनी अच्छी आपकी मेरिट बनेगी।
और जो हमारा चौथा है, जो चौथा फ़ायदा है उसका, कि जो शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी है, क्योंकि deled में अगर आपने कभी शिक्षक भर्ती परीक्षा का सिलेबस उठा के देखा होगा तो उसमें आपने देखा होगा सारे deled के कोर्स के सारे टॉपिक्स के नाम लिखे हुए हैं। जितना भी deled में आपने चारों सेमेस्टर में पढ़ रखा है वही सब आपका शिक्षक भर्ती परीक्षा में आता है। यूपी टेट का तो फिर भी थोड़ा सा डिफरेंस होता है, लेकिन शिक्षक भर्ती परीक्षा का पूरा सिलेबस आपको deled के कोर्स से ही आता है। तो उम्मीद करता हूं कि deled और uptet के पढ़ने के क्या-क्या रिजल्ट्स होंगे वो आप समझ गए। ओके, चलिए बढ़ते हैं आपके पांचों पॉइंट की तरफ। पांचों पॉइंट है इंपॉर्टेंस। आप uptet, CTET और deled या बीएलएड जो भी आप कर रहे हैं उसमें आप इंपॉर्टेंस किसको देंगे। देखिए इस पॉइंट के माध्यम से मैं आपको अच्छे से क्लियर कर लूँगा और आप समझ भी जाएंगे। देखिए uptet और सीटेट उनको भी महत्व देना जरूरी है, लेकिन उनको महत्व कितना देना, तीन और एक के रेशियो में। तीन और एक के रेशियो में कब? जब आप deled की तैयारी कर रहे हैं, deled कोर्स में अभी हैं आप, थर्ड हो, आपका फोर्थ सेमेस्टर हो, कोई भी सेमेस्टर हो, ऐसे में आपको अभी केवल deled को ही अच्छे से इंपॉर्टेंस देनी है, आपको देनी है। अगर आप चार घंटा पढ़ते हैं, वैसे मैं जानता हूँ deled का टेन परसेंट स्टूडेंट होंगे जो चार घंटे पढ़ते होंगे, क्योंकि मैं स्वयं इन परिस्थितियों से गुजर चुका हूँ, मैंने देखे हैं, अपने क्लास के बच्चों को भी देखा है, और जो मेरे इस समय मेरे रिश्तेदार में बच्चे कर रहे हैं deled, उनको भी मैं ऑब्जर्व करता रहता हूँ कि कौन deled का बच्चा कितना पढ़ रहा है। वैसे चार घंटे वाले बहुत ही कम होंगे, उम्मीद करता हूँ कि तीन या दो घंटे तो पढ़ते ही होंगे। तो तीन और एक के रेशियो में आप uptet और deled को तवज्जो दीजिए। अगर आप चार घंटे पढ़ते हैं तो तीन घंटे deled को दीजिए और एक घंटा uptet को दीजिए। तो उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे uptet और सीटेट को, uptet और सीटेट और deled में किसे आपको ज़्यादा महत्व देना है। दोस्तों मैं समझ गया, आप भी समझ गए कि हमें deled अच्छे से पढ़ना है ताकि हमारी बैक ना लगे, क्योंकि अगर बैक लग गई तो आपका uptet धरा का धरा रह जाएगा। इसीलिए आपसे कह रहा हूँ deled को अच्छे से युद्ध स्तर पर तैयारी कर कर पढ़ लीजिए। एक बार deled कंप्लीट हो गया, अच्छे नंबर आ गए, फिर उसके बाद हम uptet शिक्षक भर्ती की तैयारी भी युद्ध स्तर पर करेंगे। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने अमूल्य सुझाव और प्रश्न कमेंट में जरूर पूछें और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो घुमा दीजिए ताकि सबको पता चल जाए कि deled जरूरी है या uptet। और अगर आप deled का पूरा कोर्स करना चाहते हैं, uptet का पूरा कोर्स करना चाहते हैं, तो नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और घंटी का निशान जरूर दबाइए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।